स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल में। आज मैं नेक्स्ट वीडियो हिंदी में लेकर आया हूं आप लोगों के लिए। हास्य रस और करुण रस मैंने आपको बोला था इसके उदाहरण, तो ये दो 10th क्लास यूपी बोर्ड में ही सिलेबस में हैं, तो इनके लिए ही मैं स्पेशल ये वीडियो बनाकर लाया हूँ। तो इसमें बहुत सारे उदाहरण भी आपको मिलेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा भी। तो आपको सिर्फ अपने मतलब का एक एग्जाम्पल और परिभाषा ही याद करनी है, ठीक है। आइए देखते हैं हास्य रस की परिभाषा क्या है और इसे कैसे आप और बदल कर लिख सकते हैं। तो ये हास्य रस की जो परिभाषा है आपकी क्या लिखी हुई है यहाँ पर, किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, विचित्र वेशभूषा, अनोखी बातों, चेष्टाओं आदि से हृदय में जो विनोद का भाव जागृत होता है उसे हास्य कहते हैं, ठीक है। तो देखिए इसे थोड़ा आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं। आपकी डिफिनेशन ज़्यादातर बुकों में या क्वेश्चन बैंक या जो भी आप पढ़ते हो मटेरियल, तो कई बार यही सिर्फ लिखी होगी इतनी ही कि जहाँ हास्य स्थायी, हास्य नामक स्थायी भाव विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों से पुष्ट होता है वहाँ पर हास्य रस की उत्पत्ति होती है। तो आप इसको थोड़ा अच्छा ये, ये भी लिखा हूँ, मैंने कह रहा हूँ मुझसे योग्य हिंदी के किसी अध्यापक ने ही लिखा होगा ये, लेकिन इसे कुछ इस तरीके से, क्योंकि आपको याद करने में हो सकता है कठिनाई हो। किसी पदार्थ या व्यक्ति की असाधारण आकृति, विचित्र वेशभूषा, अनोखी बातों, चेष्टाओं आदि से हृदय में जो हास नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों से पुष्ट होकर जब पुष्ट होता है, ठीक है ना, तो वहाँ पर हास्य रस की उत्पत्ति होती है, ठीक है। इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं। विनोद का मतलब आनंद होता है ना, तो विनोद का भाव जागृत कर दे उसे हास्य कहते हैं, ठीक है। और यही हास्य जब स्थायी भाव जो होता है वो विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से पुष्ट हो जाता है, तो कहाँ वहाँ पर क्या उत्पत्ति होती है, हास्य रस की उत्पत्ति होती है। अब इसके बाद इसके उदाहरण की बात करें तो देखिए इसका उदाहरण बहुत ही अच्छा है। कई सारे मैं आपको उदाहरण दे रहा हूँ, आप जो आपको अच्छा लगे वो आप लिखिएगा, ठीक है। गोपियाँ कृष्ण को बाला बना ब्रज भावन के भवन चली मुस-, मुस्काती, वहाँ उनको निज सजन बता रही उनके गुणों को बतलाती। स्वागत में उठ राधा ने ज्यों निज कंठ लगाया तो वे थीं ठठाती, होली है होली है कह के तभी सब भेद बताकर खूब हंसाती। तो अब इसमें क्या है कि गोपियाँ जो हैं वो कृष्ण को क्या कर रही हैं, उनको सजा रही हैं अपनी सखी के जरिए, लड़कियों के कपड़े पहनाकर बाला बनाएं। और ब्रज, ब्रस, ब्रज भावन के भवन चली मुस्काती, और वो जो है राधा जी के घर में वहाँ गई, ठीक है, और वहाँ उनको निज सजन बताकर, अपनी एक पक्की सहेली, रोज वाली सहेली बताकर, है ना, निज सजन बता रही, उनके गुणों को बतलाती और उनके गुणों को भी बता रही हैं अपनी सहेलियों से, उनको भी सहेली बता रही हैं। स्वागत में उठ राधा ने ज्यों निज कंठ लगाया, स्वागत में जैसे सब मिले एक दूसरे से, है ना, गले मिले तो और उनको कृष्ण जी को भी लगाया, तो वे थी ठठाती तो थोड़ी ठठाएं भी, होली है होली है कह के तभी सब भेद बताकर खूब हंसाती हैं। सभी मिलकर क्या होली है होली है कहती हैं, यानी होली के समय की बात है, मिलने सब लोग एक दूसरे से भी गए और उनको भी सजा लिया, तो कहें तभी सब भेद बताकर और एक दूसरे का और कृष्ण जी के जो कैसे वो कर रहे थे, मुद्राएं बना रहे थे, वो सब भी भेद एक दूसरे को बताकर खूब हंसती हैं। तो अब इसमें स्पष्टीकरण आपको लिखना पड़ेगा। तो अब इसमें देखिए हास हंस कौन रहा है, गोपियाँ, तो गोपियाँ क्या हो गई फिर, आश्रय आलंबन हो गई, ठीक है ना। और जो आश्रय आलंबन का विषय आलंबन कौन हुआ, तो कृष्ण जी हुए खुद। विषय आलंबन आपके कौन हुए, कृष्ण जी, ठीक। तो ये देखिए अगर स्पष्टीकरण आप देखना चाहते हैं तो ये देखिए आपको इस तरीके से लिखना भी पड़ेगा। स्थायी भाव क्या है, हास। विभाव में अगर बात करें तो तीन विभाव हो गए, एक आश्रय आलंबन तो वो तो गोपियाँ हो गई, और विषय आलंबन आपके कौन से हैं, तो गोपियाँ और जो गोपी का रूप धारण किया कृष्ण जी ने ना, बाला का रूप। और उसके बाद जो उद्दीपन था तो मैंने आपको अलग से एक वो उद्दीपन आलंबन में भी दो पार्ट थे, तो तीन चीज़ें हो गई ना। तो उद्दीपन क्या है, जो इन सब वातावरण को और हंसी को कौन बढ़ा रहा है, तो होली का त्यौहार बढ़ा रहा है ना, तो वो क्या हो जाएगा आपका उद्दीपन। और इसके बाद अनुभाव, तो अनुभाव क्या क्या है यहाँ पर, तो जो चेष्टाएं दिखाई देती हैं ना, तो यहाँ चेष्टाएं क्या दिखाई दे रही हैं, गोपियों का हंसना दिख रहा है, मुस्कुराना दिख रहा है, कृष्ण की चेष्टाएं दिख रही हैं, यही सब क्या हो जाएंगी यहाँ पर, अनुभाव हो जाएंगे। उसके बाद फिर अगला जो है, और संचारी भाव क्या क्या है, तो संचारी भाव की बात करें तो लज्जा है, हर्ष है, चपलता है, ये सारी क्या है भाई, शर्म आना, खुशी का एकदम उत्साह आ जाना, ये सब क्या हो गए आपके, तो ये संचारी भाव हो गए। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा आप ये अगर आपको टफ लगता है तो आप कुछ अन्य उदाहरण भी देख सकते हैं। ये उदाहरण इतना बड़ा आपको नहीं याद करना है, आप सिर्फ ये यहाँ से नीचे से ही इतना याद कर लीजिए। शीस पर गंगा हंसें, भुजन भुजंगा हंसें, हासी को दंगा भयो नंगा के विवाह में, ठीक है ना। शीश पर यानी भगवान शिव की बात हो रही है, उनके शीश पर जो है गंगा जी हंस रही हैं, और भुजन भुजंगा हंसें, भुज पे जो भुज माने हाथ, भुजाओं में जो है भुजंग यानी सांप है वो भी हंस रहे हैं, हासी को दंगा भयो, और खूब हंसने का दंगा हुआ यानी सब लोग हंसे, और दंगा भयो नंगा के विवाह में, नंगा यानी शिव जी के विवाह में। तो अब यहाँ पर आज अब स्पष्टीकरण तो आपको इसका भी लिखना पड़ेगा। तो स्पष्टीकरण में तो आपको क्लियर हो गया होगा किसके मन में उठी हंसी जो है वो किसके मन में उठी, तो एक गंगा जी के, एक सांप के, और एक वहाँ आसपास जो बाराती आए थे सारे वो, तो यानी उन स्थायी भाव तो हास हो गया, जो आश्रय आलंबन हो गए ये सब वो लोग हो गए, विषय आलंबन खुद शिव जी हो गए, ठीक। उद्दीपन क्या है, तो उनकी वेशभूषा, उनकी वेशभूषा ही क्या उद्दीपन का कार्य कर रही है, ठीक है ना। और उसके बाद फिर अगर बात करेंगे अनुभाव क्या क्या हैं, तो हंसी का आना, ठीक है, और रोमांच का होना, है ना, ये सब पब्लिक में जो है चल रही थी, है ना। उसके बाद संचारी भाव की अगर बात करें तो संचारी भावों में क्या क्या आपका इसमें चल रहा है, तो संचारी भाव में जो है आवेग है, ठीक है, और मद आप बोल सकते हैं इसमें, ठीक, ये इस तरीके की जो होंगी, चपलता तो है ही, आप बोलेंगे ही, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके के दो तीन भाव जो हैं वो संचारी भाव के तरीके लोगों में उठ रहे हैं कि अच्छा भी लग रहा है लोगों को और उस वेशभूषा को देखकर हंसी भी उत्पन्न हो रही है ना, तो अचानक उनके अंदर हर्ष, हर्ष चपलता ये सब उत्पन्न होते हैं, ठीक है, मद भी उत्पन्न होता है, फिर उसके बाद थोड़ी देर में ख़त्म, तो ये हो जाएंगे। इसके बाद कुछ अन्य उदाहरण और भी हैं आपके, तो अन्य उदाहरण में जैसे देखिए ये इनमें से आपको जो सरल लगे आप याद कर सकते हैं। पुनि पुनि मोहि देखा है ना, ये इसमें आप पढ़ लीजिएगा, जो आपको अच्छा और सरल लगे वो आप कर लीजिएगा। इसके बाद फिर आता है करुण रस। कौन सा? तो करुण रस में, करुण रस की परिभाषा में जब किसी प्रिय व्यक्ति अथवा मनचाही वस्तु के नष्ट होने या उसके कोई अनिष्ट होने पर हृदय में जो शोक उत्पन्न होता है उस शोक नामक, ठीक है, स्थायी भाव जब अनुभाव विभाव और संचारी भाव के साथ पुष्ट होता है तो वहाँ पर करुण रस की उत्पत्ति होती है, ठीक है। करुण, ये न लिख के आप जैसे मैंने बोला आप उस तरीके से लिखिए, ठीक है। इसमें विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के मेल से स्थायी भाव शोक का जन्म होता है, ठीक है। ये आप जैसे मैंने अभी बोला आप उस तरीके से ही लिखे तो ज़्यादा अच्छा है। जब किसी प्रिय वस्तु अथवा मनचाही वस्तु को नष्ट होने या उसको उसका कोई अनिष्ट होने पर हृदय में जो शोक नामक स्थायी भाव उत्पन्न होता है और यह शोक नामक स्थायी भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से मेल खाता है या पुष्ट होता है तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर करुण रस की उत्पत्ति होती है, ठीक। और इसका उदाहरण जो है आप इतना सारा ये है, जो भोरी भाग्य भरी विदित थी निरुपमेय सुहानी से हृदय बल्लभ हूँ वही अब मैं महा हतभागिनी जो साथनी होकर तुम्हारी थी अतीव सनातनी है अब उसी मुझ सी जगत में और कौन सा अनाथनी। आपको याद हो जाता तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं आपको दूसरे भी उदाहरण दे रहा हूँ। ये देखिए कुछ उदाहरण, इसका स्थायी भाव और आलम्बन सब आपको लिखा हुआ है इसमें ऑलरेडी, तो आप ये देख लीजिएगा। इसके अलावा ये हैं कुछ उदाहरण, ठीक है। ये हरिजननी में बालक तेरा कहें, ये भी काफ़ी फेमस है इसका, तो एक ये हो गया आपका। इसके अलावा कुछ देखिए ये इस तरीके के हैं, ये एक है आपका, ये तीन करुण रस के ही हैं तीनों, ये भी एग्जाम्पल, ये भी और ये भी, ठीक है। और इसमें तो इसका स्पष्टीकरण भी है, आपको अच्छा लगे तो इसको भी याद कर लीजिएगा। और देखिए कुछ अन्य उदाहरण भी हैं, तो ये जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, ठीक है। तो विपत्ति बटावन बंधु बाहु बिन करो भरोसो काको, तो ये भी करुण रस का है। एक नाना वाहन नाना वेसा बी एस शिव समान निज देखा को मुखी, पहले दे के भी ये पूछा जाता था कि इसमें कौन सा होगा, ठीक है। एक बहुत ही फेमस है ये वाला आपका कि मणि खोए भुजंग सी जननी फंसा पटक रही थी, शीस अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश, ठीक है ना। इस ये वाला भी जो है काफ़ी सरल और आसान है, आप याद कर सकते हैं। और ये तो हास्य का है, ये मिक्स हैं कुछ, ठीक है। तो इस तरीके से ये आप करुण रस और हास्य रस के जो मिक्स हैं तो ये आप चाहें तो इनमें से जो आपको सरल लगे, अच्छा लगे, तो वो आप उसको अच्छे से याद करें, ठीक है। एक एग्जाम्पल आपको लिखना ही पड़ेगा, स्पष्टीकरण आप दें तो बेहतर होगा। इसके बाद इस वीडियो में इतना ही रखते हैं हम लोग। फिर उसके बाद हम लोग आगे नए टॉपिक आपको मैं अगला छंद होगा तो वो 10th class के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए।